नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के इस वीडियो में हम आपको एक पत्र दिखाने वाले हैं जो icds विभाग की तरफ से पत्र जारी किया गया है। इसका डेट यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे सत्रह छः दो हज़ार बाईस, यानी कि ये जो पत्र जारी हुआ है वो सामाजिक अंकेक्षण प्रक्रिया को स्थगित करने के लिए पत्र जारी किया गया है। इस पत्र में और भी बहुत सारी जानकारी है जो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि ये सामाजिक अंकेक्षण प्रक्रिया जो बीस जून दो हज़ार बाईस को होने वाली थी वो क्यों रद्द किया गया है, इसके पीछे कारण क्या है और इस जगह पे आपको कौन से नए कार्यक्रम करने पड़ेंगे। तो वीडियो में आप लोग बने रहिए और वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देख लीजिएगा। अगर आप लोग को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस पत्र की जो संचिका संख्या है उनतीस सौ चौदह और इस लेटर को जारी करने वाले हैं अनुसरण पदाधिकारी icds निदेशालय सेवा में सभी जिला पदाधिकारी को जारी किए गए, यानी पूरे बिहार में जितने भी जिले हैं उन सभी जिलों में ये नियम लागू होने वाले हैं। यहाँ पे आएंगे, इस लेटर का जो विषय दिया गया है यहाँ पे क्लियर आप लोग समझ पाएंगे। जैसे कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि सामाजिक अंकेक्षण प्रक्रिया दो हज़ार चौदह के अनुसार राज्य में सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर दिनांक बीस छः दो हज़ार बाईस को निर्धारित सामाजिक अंकेक्षण कार्यक्रम को स्थगित करने के संबंध में, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि क्लियर लिखा गया है कि बीस जून दो हज़ार बाईस को जो सामाजिक अंकेक्षण की कार्यक्रम होने वाला था वो कार्यक्रम अब यहाँ पर स्थगित कर दिया गया है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं में जो समाज कल्याण विभाग का पत्रांक है वो भी जारी किया गया था वो बाईस पाँच दो हज़ार चौदह के आलोक में और नौ छः दो हज़ार बाईस यानी इससे पहले जो पत्र जारी किया गया था सामाजिक अंकेक्षण कार्यक्रम करने को लेकर, तो उसका यहाँ पे पत्रांक संख्या दिया गया है। नीचे आएंगे और यहाँ पे देखेंगे कि महाशय निर्देशानुसार उपयुक्त प्रासंगिक पत्र के आलोक में कहना है कि दिनांक उन्नीस छः दो हज़ार बाईस से तेईस छः दो हज़ार बाईस तक आयोजित राष्ट्रीय पल्स पोलियो को देखते हुए दिनांक बीस छः दो हज़ार बाईस को आयोजित होने वाले सामाजिक अंकेक्षण कार्यक्रम को तत्काल प्रभाव से स्थगित किया जाता है। यहाँ पे साफ साफ देख सकते हैं कि ये किस कारण से यहाँ पे इस कार्यक्रम को स्थगित किया गया है। जैसे कि उन्नीस छः दो हज़ार बाईस से जो पल्स पोलियो कार्यक्रम है उसकी शुरुआत होने वाली है, तो इसी को देखते हुए जो आ, सामाजिक अंकेक्षण कार्यक्रम है उसको तत्काल प्रभाव से स्थगित कर दिया गया है। नीचे आके देखेंगे कि यहाँ पे icds विभाग अनुसरण पदाधिकारी का यहाँ पे सिग्नेचर दिया गया है। तो इस पूरे पत्र में एक ही बात सामने निकल के आ रही है कि आंगनबाड़ी सेविकाओं के ऊपर से एक काम का दबाव कम नहीं होता है कि दूसरे काम का दबाव आंगनबाड़ी सेविकाओं के ऊपर आ जाता है। अब देखिए यहाँ पे उन्नीस छः दो हज़ार बाईस से तेईस छः दो हज़ार बाईस तक आंगनबाड़ी सेविकाओं से पल्स पोलियो का काम कराया जाएगा, जबकि पहले से ही आंगनबाड़ी केंद्र में इतने सारे काम हैं कि वही नहीं हो पाते हैं, तो फिर से उनको घर घर जाकर पल्स पोलियो का काम कराया जाएगा। सरकार को भी पता है कि आंगनबाड़ी केंद्र में कितने काम हैं, फिर भी उनके ऊपर इस प्रकार के दबाव दिए जाते हैं, जबकि आंगनबाड़ी सेविकाओं का मानदेय को लेकर कोई अब इतना बड़ा निर्णय नहीं लेता है, जबकि देखते हैं कि यहाँ पे मानदेय इतना कम है, फिर भी आंगनबाड़ी सेविकाएँ सारे काम को अच्छी तरह से निभाती हैं और जो ये काम है वो स्वास्थ्य विभाग की ओर से काम कराया जाता है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग पचहत्तर या सौ रुपये में काम नहीं करेंगे तो इस प्रकार से आंगनबाड़ी सेविकाओं के ऊपर ही ये जो कार्य का दबाव है वो दिया जा रहा है। तो आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा कि क्या इस प्रकार के काम आंगनबाड़ी सेविकाओं और सहायिकाओं से कराने चाहिए, जबकि पहले से ही इतने सारे काम का दबाव आपके ऊपर दिए गए हैं। तो बस आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।